पहाड़ पॉलिटिक्स में उत्तराखंड बने के बाद से अभी तक कुछ सियासी मिथक बरकरार रहे हैं। हैरान करने वाली बात यह है कि ये सियासी मिथक अभी तक टूट नहीं पाए हैं। आखिर कौन कौन से हैं ये पहाड़ के सियासी मिथक जिनसे हर नेता मंत्री बचने की कोशिश करता है? इस रिपोर्ट के जरिए आपको दिखाते हैं।
गुरुवार को उत्तराखंड में काउंटिंग होनी है। exit poll सामने आ चुके हैं, लिहाजा सियासी दल अपने अपने हिसाब से गणित लगा रहे हैं, मगर सूबे की सियासत में कुछ मिथक ऐसे रहे हैं जो अभी तक टूट नहीं पाए। कहा जाता है कि गंगोत्री पर जिस दल के योद्धा ने कब्जा जमाया वो दल सूबे की सियासत का सिकंदर बना और इस सीट से जुड़े मिथक पर प्रदेश के इतिहास में हमेशा से मुहर लगती आ रही है। गंगोत्री विधानसभा से जीतने वाले विधायक की पार्टी ही सरकार बनाती आ रही है। उत्तराखंड बनने के बाद ये मिथक अभी तक टूटा नहीं है। 2002 और 2012 में कांग्रेस यहां से जीती और सरकार बनाई और इसी तरह 2007 और 2017 में BJP जीती और सत्ता तक पहुंची। कुमाऊं की रानीखेत सीट का अपना एक खास इतिहास और रिकॉर्ड बना है। जिस दल का विधायक इस सीट से जीत कर आया वो हमेशा विपक्ष में ही बैठा। इस सीट पर 2002 और 12 में BJP, जबकि 2007 और 2017 में कांग्रेस जीत कर आई। इस तरह दोनों बार जीतने वाली पार्टी को विपक्ष में बैठना पड़ा। उत्तराखंड में मंत्री बनने वाला विधायक शिक्षा विभाग से बचता दिखा। कहा जाता है कि शिक्षा मंत्री दोबारा विधानसभा में नहीं पहुंच पाए। 2002 में पहले चुनाव से पहले BJP की अंतरिम सरकार में तीरथ सिंह रावत शिक्षा मंत्री थे। 2002 में पहली निर्वाचित कांग्रेस सरकार में नरेंद्र भंडारी, 2007 BJP सरकार में गोविंद सिंह बिष्ट और खजानदास शिक्षा मंत्री बने। 2012 में कांग्रेस सरकार में मंत्री प्रसाद नैथानी शिक्षा मंत्री रहे। ये सब अपने चुनाव हारे हैं और इस बार गदरपुर विधायक अरविंद पांडे शिक्षा मंत्री हैं, जो फिर से चुनावी मैदान में है।
भाई साहब, हमेशा अच्छे की उम्मीद करनी चाहिए और जो हमने 5 साल में काम किया है निश्चित ही उसी के सापेक्ष परिणाम भी आना चाहिए। अगर जो वास्तव में शिक्षा विभाग का नाम पहले उद्योग विभाग के नाम से जाना जाता था, हमने 5 साल में सब कुछ तो ठीक नहीं किया, मैं खुद बोलता हूँ हमसे भी कुछ कमियां हो गई होंगी, लेकिन ये ईश्वर जानता है हमने 100% लीकेज को बंद करने का काम किया गया। तो निश्चित ही यह रिकॉर्ड भी टूटेगा कि शिक्षा मंत्री जीतता ही नहीं है, जीतने का रिकॉर्ड भी बनाता है।
उत्तराखंड में मुख्यमंत्री बनने के बाद कोई भी मुख्यमंत्री रहते विधानसभा का अपना चुनाव नहीं जीत पाया। 2002 में एनडी तिवारी सीएम रहे, उन्होंने चुनाव नहीं लड़ा। 2007 में बीसी खंडूरी मुख्यमंत्री बने, वे 2012 में हार गए। 2012 में पहले विजय बहुगुणा सीएम बने, उन्होंने 2017 में चुनाव नहीं लड़ा, मगर इसी कार्यकाल में Harish Rawat भी सीएम रहे। वे दो दो जगह से चुनाव हार गए और अब 2017 में पहले त्रिवेंद्र सिंह रावत और फिर तीरथ सिंह रावत सीएम बने, लेकिन दोनों ने चुनाव नहीं लड़ा। तीसरे मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने चुनाव लड़ा। धामी खटीमा से चुनाव जीत पाएंगे या नहीं, ये देखना दिलचस्प होगा।
उत्तराखंड में सरकार किसकी बनेगी ये 10 मार्च को तय हो जाएगा, लेकिन सबकी निगाहें चार बड़े मिथक पर टिकी हैं जो हमेशा से ही प्रदेश में सरकार बनाने में अहम भूमिका निभाते आ रहे हैं। और ऐसे में इस बार भी सभी को इन चार अहम मिथक को लेकर उत्सुकता है कि ये मिथक बने रहते हैं या फिर इस बार टूटकर नया इतिहास रचते हैं। Team news state.
Surendra लगातार जुड़े हुए हैं हमारे संवाददाता। सुरेंद्र, कई मिथक हैं, एक नहीं अनेक मिथक हैं और उस पर एक रिपोर्ट भी हमने दिखाई है अपने तमाम दर्शकों को। आपको क्या लग रहा है, आपने लगातार इस चुनाव की कवरेज की है, क्या मिथक टूट पाएंगे इस बार?
देखिए, मिथक टूटेंगे या नहीं टूटेंगे तो 10 मार्च को पता चलेगा। हाँ, ये ज़रूर है कि जिस जिस सीट पर ये मिथक हैं उन सीटों पर बहुत क्लोज फाइट है। चाहे गंगोत्री में BJP कांग्रेस के बीच कहें आप, चाहे शिक्षा मंत्री की सीट गदरपुर में कहें, वहां भी कांग्रेस और BJP के बीच बहुत टाइट ये मुकाबला है। इसके अलावा चाहे रानीखेत में BJP के प्रत्याशी प्रमोद नैनवाल हों या फिर कांग्रेस के करण माहरा हों, इनके बीच में हो। एक मिथक पेयजल मंत्री को भी है कि जो पेयजल मंत्री होते हैं वो जीतते नहीं है। बिशन सिंह चुफाल छठी बार चुनाव लड़ रहे हैं।